वेल्कम बैक माँ क्या मैं पहले मामनी यह पर सफाई की थी डैज तुम्हें मुझे बताना चाहिए था ना बेखा हाँ बहुत छंदी इसलिए सफाई ठीक से नहीं कर पाई तुम हमेशा ऐसा करती हो मिट्सी यह गलत बात है माफ कर दीजे मुझे छोट भी लग सकती थी आज संभाल के पढ़िएगा प्लीज क्या पढ़ो हिरोशे हाट दोबारा लॉट के आना फ्रॉम अजूसा कहना पढ़िएगा डैड आप पहले के जमाने में बहुत स्मार्ट लगते थे यह कहां से मिल गया बताएगे आज से ठीक दस साल पहले के आपकी कोई दोस्ती कोई नहीं मैं बाद में बाद करूँगी ठीक है पिच्छी जल्गे डैड मॉम के वापस आने से पहले सारा काम अची तरह से खत्मी कर लेती है बहुत ज्यादा बुरा मान जाती है अगर वो बस साथ काम करती थी तो तुम इतने खुश क्यों लग रहे थे इस तस्वीर में कितने अजीब लग रहे हो अरे ये एक आफिस की पार्टी थी मिट्सी ये तारीक याद है 30 तव जैनवरी मैं कैसे भूल सकती हूँ मैं इस दिन का कबसे इंतिजार कर रही थी यासु की उरा कामे का डिनर शो अरे हाँ हाँ रोसा रखो मैं बच्चों का ख्याल रख लूँना मिट्सी सच में? कभी तुम्हें भी अकेले बाहर जाना चाहिए याहू तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया अरे नहीं मिट्सी आज रात को मैंने अपने कुछ जरूरी क्लाइंट्स को डिनर पर बुलाया हुआ है ओ, अच्छा, मैं समझ गई मैं यासु यू की उरा कामी के डिनर शो पर नहीं जाऊंगी और केल सारे मजें तुम नहीं किये, सच है ना? सारे सुबूत देखते हुई हमें सतीजे पे पहुचे हैं की आप उस रोशनी में बहुत गोरे लग रही है डैट मेरी बात सुनो, यह ओफिस की पार्टी थी, और कुछ नहीं है इसमें आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपना ख्याल रखिएगा, फिर मिलेंगे जल्दी आज तो मज़ा आ गया हाँ चलो कहीं पार्टी करते हैं, तुम्हारा क्या ख्याल है? अजूसा की दुकान पास में ही है, चलो वहीं चलते हैं हम अजूसा की दुकान? हाँ, आप पहना मत बनाना, प्लीज वहीं चलते हैं हम लोग, चलो जल्दी चलते हैं अच्छा ठीक है, लेकिन सिर्फ थोड़ी दे के लिए हैं मैं समझ गया, बस थोड़ी देर लगेगी पर मैं जल्दी चला जाओंग, ठीक है? हाँ, ठीक है एक बात कहनी पड़ेगी, अगर आप मुझे अपनी साथ ले जाते ही, तो किसी भी परिशानी में नहीं भचते ही अगली बाद मुझे साथ जरूर ले जाना, मैं चलूंड़, प्र यहां कावागूची इन तस्वीरों में कही नजर नहीं आ रहा है कबसे समझा रहा हूँ तुम्हें, पर तुम मेरी बात मानती ही नहीं हो, मिच्सी पर तुम फोटो क्यों चुपा रहे थे? ऐसा गलती से हो गया था औरे, तुम मुझ पर यकीन क्यों नहीं कर रही हो, कावागूची भी उस दिन मेरे साथ था जब तुम्हें सच पता चलेगा तो अपनी खलती का अहसास होगा सुद्ये मा, शेंचन, मुझे माफ करना पीटर कर दीजिये, मुझे बहुत गर्मी लग रही है उरे, इसमें सब की फोटो थी, कावागूची की फोटो कहां चली गई कावागूची की फोटो जैसे इस कावागूची, मैं भी फोन नहीं उठा सकता कावागूची की फोटो मैं अब समझ गई हूँ, तुम्हें ठंड लग जाएगी मुझे पता है कि तुम अजूदा की साथ है बहुत हुआ, अब रहने भी दो बाद में तुम फिर यही बात करोगी मिच्ची मैं ढूंड ही लेता हूँ, कावागूची की फोटो आगे से मैं तुम्हें ऐसे परेशान नहीं करूँ चली ना डैट अंदर चलते हैं, बहर बहुत जादा ठंड है तुम्हारी माम ने बार-बार मुझे सुनाया था माम आप डैट से अंदर चलने के लिए बोलिए ना तुम्हारी माम ने बार-बार मुझे सुनाया था अगर मैं आपके साथ यहां बार खड़ा रहा तो मैं ठंड से बरव बन जाओंगा तुम्हारी माम ने बार-बार मुझे सुनाया था चलिए अंदर, घर चलिए मुझे याद आ गया, सब तुम्हारी गलती है शेंचा मिल गया मुझे ये सच है चालो, अब माफी मांगो, चालो मुझे माफ करना, मैंने आप पर शक किया चाहू माफ किया अच्छा, अब समझ में आया इसलिए तुमने अपनी फोटोस अलग बॉक्स में रखी थी इसमें क्या है माम? अरे, ये तो मेरा लिखा हुआ है मुझे ये तस्वीरे बहुत पसंद है मेरे लिए ये अनमोल है शुक्रिया, फ्रॉम मिसाई ये रोशे याद है जब हमारी नएने शादी हुई थी मुझे थन लग गए थी हाँ, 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 मुझे याद आ गया वो दिन और तुम मेरे लिए वर्ल्ड अफ मश्रूम लाए थे मैं बहुत ध्यान लगता था तुम्हारा देखो हमारे उन जनों की फोटो देखो हम तितने जवान थे ताब इस फोटो में हम तितने अच्छे लग रहे हैं ना अरे खो ये भी दरस नहीं मा बरी हमारी को एक भी फोटो नहीं लगता हूँ ना